हे वीवर्स, अस्सलाम वालेकुम, welcome back my channel. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम लेके आए हैं ऐसा टॉपिक जो देखने में बिल्कुल गुलर की तरह लगता है, थोड़ा थोड़ा सा, और बहुत छोटा सा फल है और खाने में बहुत स्वादिष्ट होता है। चलिए शुरू करते हैं हम आज की वीडियो और बताते हैं आज का हम टॉपिक। आज का टॉपिक है mangosteen. शायद आप ये जानते होंगे कि mangosteen kaun sa fal hai. चलिए बताते हैं इसका वनस्पतिक नेम और इसे हिंदी में क्या कहते हैं। mangosteen को हिंदी में kokam कहते हैं। इसका वनस्पतिक नाम गार्सिनिया इंडिका है। mangosteen कुल का एक पादप है। इसके फल का उपयोग रसोई में, दवा बनाने में और औद्योगिक क्षेत्रों में किया जाता है। mangosteen एक उष्णकटिबंधीय फल है जिसका स्वाद थोड़ा खट्टा और थोड़ा मीठा होता है। ये फल गहरे जामुनी रंग से लेकर काले रंग के चिपचिपे और टेढ़े मेढ़े किनारों वाले होते हैं। आइए जानते हैं mangosteen में कौन-कौन से पोषक तत्व और विटामिन पाए जाते हैं। mangosteen में vitamin A, vitamin C, vitamin B complex भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। इसके अलावा इसमें बहुत सारे पोषक तत्व और खनिज भी उपस्थित होते हैं। इसमें fibre, carbohydrate, iron, potassium, calcium, thiamine, niacin, folate बहुत अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं। इसके अलावा इसमें वसा और प्रोटीन की भी मात्रा अच्छी होती है जो हमारे चयापचय के में मदद करती है। आइए जानते हैं mangosteen को खाने से होने वाले एडवांटेज यानी फ़ायदों के बारे में। मासिक धर्म में महिलाओं को बहुत ज़्यादा समस्या का सामना करना पड़ता है। मासिक धर्म से जुड़ी समस्याओं को दूर करने के लिए mangosteen फल उपयोग करना चाहिए। इसमें बहुत से औषधीय गुण होते हैं जो दर्द में राहत देते हैं। ऊर्जा भी बढ़ाने में ये मदद करता है। कुछ शोध के अनुसार mangosteen फल का सेवन करने से शारीरिक ऊर्जा बढ़ती है। इसमें फाइबर और पोषक तत्वों का स्रोत होता है। यदि इस फल को सुबह में लिया जाए तो पूरे दिन शरीर में ऊर्जा बनी रहती है। इम्यूनिटी बढ़ाने में भी ये हमारी मदद करता है। इसमें विटामिन सी की अच्छी मात्रा होती है जो हमारी रोग प्रतिरक्षा प्रणाली बढ़ाने में मदद करता है। अगर आपको कमज़ोरी है तो mangosteen फल का सेवन आपको करना चाहिए। ये फल कई तरह की संक्रामक बीमारियों से सुरक्षा करता है। mangosteen फल में अच्छी मात्रा में एंटी इंफ्लामेटरी गुण होते हैं। इस वजह से सूजन संबंधित समस्याओं को कम करने में ये मदद करता है। अगर आपको सूजन की समस्या हो रही है तो mangosteen फल का सेवन करना चाहिए। इसके अलावा सर्दी फ्लू जैसी समस्या को ठीक करने में ये लाभदायक होता है।
mangosteen फल वज़न को कम करने में भी बहुत ज़्यादा लाभदायक है क्योंकि इसमें अच्छी मात्रा में फाइबर, पोषक तत्व उपस्थित होते हैं जो वज़न को बढ़ाने से रोकते हैं। यदि कोई व्यक्ति वज़न कम करना चाहता है तो mangosteen फल को अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। चलिए जानते हैं mangosteen फल को बहुत अधिक मात्रा में खाने से होने वाले नुकसान के बारे में। बहुत से लोगों में mangosteen फल को खाने से एलर्जी की समस्या हो सकती है। उन लोगों को इसका सेवन करने से पहले डॉक्टरी परामर्श लेना चाहिए। बहुत अधिक सेवन करने से रक्त के थक्के जमने का भी कारण हो सकता है, तो इसलिए इसे अधिक मात्रा में ना लें। यदि कोई व्यक्ति किसी प्रकार की दवाएँ ले रहा है तो इस फल का सेवन करने से पहले चिकित्सक की सलाह ज़रूर लें। mangosteen फल को अच्छी तरह से साफ करके ही सेवन करना चाहिए। हमेशा mangosteen फल को ताज़ा सेवन करना चाहिए क्योंकि सूखे डिब्बे बंद त्वचा को नुकसान पहुंचा सकते हैं। गर्भवती महिलाओं को mangosteen फल का सेवन नहीं करना चाहिए, उनके बच्चे के लिए नुकसानदायक हो सकता है। यदि खून पतला करने वाली दवा का आप सेवन कर रहे हैं तो mangosteen फल का सेवन करने से बचें। ये थे कुछ फ़ायदे और कुछ नुकसान mangosteen फ्रूट के। इसके अलावा kokam में ठंडक प्रदान करने वाले गुण होते हैं, इसलिए गर्मियों में kokam शरबत का सेवन फ़ायदेमंद होता है। ये एसिडिटी को भी कम कर सकता है और साथ ही बॉडी को हाइड्रेट रख सकता है। इसके साथ साथ ये पेट फूलना, कब्ज़ और अपच के साथ साथ पेट की गैस की समस्या को भी ठीक कर सकता है। वैसे तो इस फल को खाने के बहुत अधिक फ़ायदे हैं, लेकिन बहुत अधिक मात्रा में इसका सेवन करने से बचें क्योंकि बहुत अधिक मात्रा में खाने से इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। ये सात कलियों वाला फल होता है, इसके अंदर एक या दो बीज होते हैं। उम्मीद है आपको आज की हमारी वीडियो पसंद आई होगी। आज की हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching my video.